नमस्ते मैं हूँ पायल रहादगी जी हाँ ये मेरा विडियो है रिया चक्रवर्ती और उसके पीछे के बड़े बड़े लोगों के लिए जो जान भूच के सुशान सिग राजपूत के मेमरी को खराब करना चाहते हैं वो सुशान सिग राजपूत जो एक टालेंटेट फिट सूपरस्टार था ये कहके कि वो एक ड्रग एडिक्ट हो गया था तो हम सबको पता है कि बॉलिवूट के अंदर सबसे बड़ा ड्रग एडिक्ट कौन है संजय दत के ऊपर तो पिक्चर भी बनी है और आज की तारीक में he is unwill because of his bad habits probably because he didn't give it up and उसके बावजूद हम सबने करण जोहर का खुद का विडियो देखा है जहां पर उसके घर के अंदर किस तरह की parties होती है बॉलिवूट के अंदर ड्रग्ज का एडिक्टिन है and that is no you know there is no doubt about this thing मगर आप जान बूझ के सुशान सिंग राजपूत की मेमरी को अटाक करना चाहते हैं अपने आपको बचाने के लिए with the help of so called liberal media तो रिया चक्रवर्ती आपको सोचना चाहिए कि ये social media का जमाना है 2013 में ना वो depressed थे ना वो कोई depression की दवाई ले रहे थे जिसका नाम लेके आप राजदीब सर्देसाई की shoulder के ओपर रही थी वो एक सोने की दवाई है या sleep disorder को treat करने की दवाई है तो जूटी खबरें पहलाना बंद करिये जैसे आपने molestation की कहानी पहलाई you know accusing सुषान सिंग राजपूद सिस्टर वैसे आप ये depression की कहानी पहलाने का प्रयास कर रही थी कि कैसे उसको claustrophobia होता था you know before flying जबकि उसके flying के videos viral किये हैं अंकिता लोखंडे ने अंकिता लोखंडे के साथ कभी वो depressed नहीं था मगर आपके आने के बाद वो depressed हो गया तो सबको समझ जाना चाहिए कि कौन आस्तीन का साप है नमस्ते